हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने favourite YouTube channel SK education में। फ्रेंड्स, आज हम जिस पॉइंट पे डिस्कस करने जा रहे हैं वो संबंधित है RRB Group D की कट ऑफ 2020 में क्या रहेगी, उससे संबंध में आज हम डिस्कस करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि इन दिनों मीडिया के माध्यम से हमें सूचना मिली है कि आरआरबी ग्रुप डी की जो वैकेंसी 2019 में निकली थी उसके एग्ज़ाम साल 2020 के एंड तक होने की संभावना है। तो आप अभी से अपनी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, ये आपके पास मौका है। आप कैसे तैयारी करें इसके लिए हमने भी एक वीडियो बनाया हुआ है, आप जाके प्लेलिस्ट के अंदर रेलवे ग्रुप डी जो सेक्शन है उसके अंदर देख सकते हैं। आज हम आपको बताएंगे कि कट ऑफ आपको क्या मिलने की संभावना है, ताकि आप अपनी तैयारी अपनी category wise, social category wise और भी बेहतर कर सकें। तो आज का वीडियो आपको पूरा देखना है, कहीं कोई स्किप नहीं करना है। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी दबा लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई आरआरबी से संबंधित कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से वो जानकारी प्राप्त हो जाए। फ्रेंड्स, ये देखिए, ये सारी कैटेगरी हैं। ये एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, अभी कोई फाइनल नहीं है, एग्जाम भी नहीं हुआ है। अनरिजर्व के लिए 82 जा सकती है। जैसा कि आपको पता है, आपकी जो पेपर होगा वो 100 मार्क्स का होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा। तो जो अनरिजर्व कैटेगरी है उसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो 82 जा सकती है। इसी प्रकार से ओबीसी की हम बात करें तो वो 80 तक जाने की संभावना है। तो अनरिजर्व और ओबीसी में तकरीबन 2 नंबर का ही फासला है, ज़्यादा कोई फासला नहीं है। ये प्लस माइनस 2-3 हो सकता है, लेकिन ये आज के हिसाब से जो कट ऑफ एक्सपेक्टेड है वो इतनी है। एससी की बात करें तो 70 जा सकती है वो। एसटी की बात करें तो 63 जा सकती है, इनमें भी काफ़ी डिफरेंस है। एक्स सर्विस की बात करें तो 35 तक जा सकती हैं। पीडब्ल्यूडी की बात करें तो वो 47 तक जा सकती हैं। सी सी डबल ए की बात करें तो वो 30 तक जा सकती हैं। तो ये एक अनुमानित कट ऑफ है, इसमें कुछ चेंजेस भी हो सकते हैं। इसके अलावा जब आपका एग्ज़ाम होगा, जब हम एक और वीडियो बनाएंगे जिसमें हम आपको और भी फ्यूचर के एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो बताएंगे। तो इस हिसाब से आपको अपनी तैयारी करनी है कि आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और कितने एक्सपेक्टेड मार्क्स आपको लाने की संभावना है। तो आई होप फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक का बटन दबा के मुझे बताएं और इसको आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं। Thank you very much, have a nice day.